नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sensibull के इस नए हिंदी वेबिनार में। आज हम बात करेंगे Option Chain बेसिक्स की और हम जानेंगे Option Chain का इस्तेमाल करके आप किस तरह ट्रेड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसका एक ब्रीफ ओवरव्यू देने के लिए मैं आपको ये कहूँगा कि अगर आप Option Trading कर रहे हैं या फ्यूचर ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आपके लिए Option Chain डेटा एक बहुत बड़ा इनपुट हो सकता है अगर आप उसे सही से एनालाइज करें तो। तो इस मैं कहूँ अगर कहूँगा इसको, ये बहुत इंपॉर्टेंट वेबिनार है और इस वेबिनार में हम आ, सीखेंगे कि Option Chain को यूज़ करके आप अपने ट्रेड को किस तरह प्रॉफिटेबल बना सकते हैं, अपने डिसीजंस को और कितना अच्छा आप बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि आज हम क्या-क्या सीखेंगे। तो पहला हम सीखेंगे कि Option Chain का इस्तेमाल डायरेक्शन पता करने में आप कैसे कर सकते हैं। आप Option Chain को देख के कैसे पता लगा सकते हैं, कैसे गेस कर सकते हैं कि मार्केट नीचे जाएगा, मार्केट ऊपर जा सकता है, मार्केट फ्लैट ही रहेगा। तो ये कुछ हिडन क्लूज होते हैं दोस्तों जो आपको Option Chain में मिलते हैं और उसको आपको केवल डीकोड करने की देर है और आप एक अच्छा व्यू उससे निकाल सकते हैं। अगला, हम आम गलतियों से कैसे बताया जाए, जो बिगनर्स होते हैं दोस्तों उनके लिए आ, हम ये भी बात करेंगे कि उनको इन छोटी गलतियों से, इन जो नॉर्मल गलतियां होती हैं जो सभी से होती हैं, उनसे उनको कैसे बचा जाए। पुट कॉल रेशो की बात करेंगे जो कि बहुत बड़ा और या कहूँ तो इम्पॉर्टेंट डेटा है जिसके थ्रू आप जान सकते हैं कि मार्केट किस डायरेक्शन में बैठने की कोशिश कर रहा है। मैक्स पेन की बात करेंगे हम लोग और हम बात करेंगे इंट्राडे Option Chain की। और जैसा कि हम जो अभी ये वेबिनार है, जो इतने सारे वेबिनार्स हम कर रहे हैं, वो जिसलिए कर रहे हैं कि फ़ायदा कैसे किया जाए, तो इससे फ़ायदा कैसा कर, कैसे कर सकते हैं वो हम जानेंगे। तो पहला दोस्तों, वेबिनार देने से पहले, इसके बारे में जानकारी देने से पहले मैं आपको कुछ वार्निंग्स देना चाहता हूँ, चेतावनी देना चाहता हूँ जिसको आप स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे। तो पहला इसमें है दोस्तों कि सिर्फ Option Chain का उपयोग हमको नहीं करना है, हमको इसको बाइबल नहीं मान लेनी है कि हमने एक चीज़ सीखी और हम, हमारा मोस्टली यही आ, हमारी साइकोलॉजी में होता है कि हम कोई चीज़ सीखते हैं, आप ज़रूर उसको ट्राई करिए, उसको, उसको इम्प्लीमेंट करिए, बट आप ये भी देखिए कि आप उसके साथ और क्या सपोर्टिंग डेटा यूज़ कर सकते हैं, सपोर्टिंग टूल यूज़ कर सकते हैं। तो सिर्फ Option Chain का उपयोग नहीं करना है हमको, यहाँ पर और भी दूसरी चीज़ें देखनी है जो कि हम आगे बात करेंगे। दूसरा, Option Chain काम करता है निफ्टी, बैंक निफ्टी और बड़े स्टॉक्स में। तो अगर आप मुझसे पूछेंगे कि क्या एसबीआई का Option Chain काम करेगा या करता है, तो मैं आपको बोलूँगा जी हाँ, बिल्कुल करता है। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि आयशर मोटर का Option Chain काम करेगा, तो मैं उसमें बोलूँगा हाँ नहीं, मैं उसमें कुछ श्योर नहीं हूँ। तो वो भी हम जानेंगे दोस्तों कि बड़े स्टॉक्स में ही Option Chain क्यों अच्छे से काम करता है। और Option Chain काम करता है एक्सपायरी के पास। तो इसका मतलब सिंपल सा ये है कि जैसे जिस दिन अभी मैं जिस अभी तीन तारीख तीन तारीख मई की इस दिन मैं इस वेबिनार को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो ये क्या है कि ये महीने की शुरुआत है दोस्तों। तो महीने की शुरुआत में मैं Option Chain पे इतना ट्रस्ट नहीं कर सकता हूँ जितना मैं महीने के आखिर में या कहिए कि एक्सपायरी के पास उस पर ट्रस्ट कर सकता हूँ, क्योंकि तब तक आगे जाते जाते महीने में आगे जाते जाते जो Option Chain है वो धीरे धीरे मैच्योर होता रहता है। और अगर मैं वीकली ऑप्शंस की बात करूं तो मैं ये आपको बोलूँगा कि आप आ, उसको आप जो फ्राइडे को Option Chain आपको दिख रहा है उस पर आप ट्रस्ट ना करें। रादरली जो मंडे की जो Option Chain होगी, मंडे की या मंडे को जो क्रिएट हो रही है Option Chain या ट्यूसडे को जो क्रिएट हो रही है, उस ऑप्शन वो जो Option Chain है वो ज़्यादा रिलायबल है, क्योंकि वो मेच्योर हो चुकी है, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट उसमें राइट हो चुके हैं। तीसरा दोस्तों, Option Chain काम करता है लिक्विड स्टॉक्स और ऑप्शंस में। लिक्विड मतलब हमने ये चीज़ पहले भी जानी है, पहले वेब, पहले वेबिनार्स में भी हमने जानी है। लिक्विड क्या होता है? लिक्विड होता है जिसमें काफ़ी बल्क वॉल्यूम में ट्रेडिंग होती है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा लोग ट्रेडिंग करते हैं। तो वो स्टॉक्स कौन-कौन से होंगे? बड़े स्टॉक्स होंगे। बड़े स्टॉक्स कौन-कौन से हो सकते हैं दोस्तों? जो जिनके बारे में हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बात करते रहते हैं, जैसे H D F C bank हुआ, एस बी आई हुआ, टाटा मोटर्स हुआ, और भी ऐसे कई स्टॉक्स हैं। निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स मेरे हिसाब से जो अच्छे स्टॉक्स हैं उनको हम कह सकते हैं कि वो बड़े स्टॉक्स हैं और लिक्विड स्टॉक्स हैं। चौथा दोस्तों, Option Chain काम करता है नई एक्सपायरी शुरू होने के कुछ दिन बाद, जैसे कि हमने बात करी एक्सपायरी के पास। तो अगर एक्सपायरी अभी, अभी मैं कहूँ अगर नई एक्सपायरी शुरू हुई हुई है तो वो जो ऑप्शन है वो उतना रिलायबल नहीं है महीने की शुरुआत में। अगर अभी की मैं Option Chain की बात करूँ तो अभी की Option Chain इतनी रिलायबल नहीं है, क्योंकि अभी जब मैं वेबिनार रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ये महीने की शुरुआत है। तो अगर मैं मंथली ऑप्शन की बात करता हूँ तो मंथली ऑप्शन की दोस्तों चार हफ्ते होते हैं, चौथे हफ्ते में एक्सपायर होता है। तो तीसरे हफ्ते की शुरुआत में मैं कहूँगा कि जब आधा टाइम निकल चुका है तब जाके Option Chain काफ़ी मैच्योर हो जाता है। और वहीं अगर मैं वीकली ऑप्शंस की बात करता हूं तो वीकली ऑप्शंस में मंडे को या ट्यूसडे को यह कहिए कि Option Chain काफ़ी मैच्योर हो जाता है, क्योंकि फ्राइडे को अगर आप ऑप्शन, Option Chain को देखेंगे तो एक्सपायरी अभी नई नई शुरू हुई है, वहाँ पे इतने कॉन्ट्रैक्ट्स अभी लिखे भी नहीं गए हैं, तो वो जो कॉन्ट्रैक्ट्स लिखे जाएंगे वो मंडे ट्यूसडे तक अच्छे क्वांटिटी में लिखे जाएंगे, तो हमको अच्छा आइडिया हो सकता है Option Chain के बारे में कि Option Chain हमें एग्जैक्टली क्या कहना चाह रहा है। और दूसरा, नंबर्स बड़े होने चाहिए, तो वो भी हम आगे बात करेंगे कि जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, जो नंबर्स हैं हमारे जो Option Chain में, जो कहिए कि ओपन इंटरेस्ट नंबर्स हैं, वो काफ़ी बड़े होने चाहिए, तभी Option Chain अच्छे से काम करता है। हम ये भी आगे देखेंगे कि ये मैं किस विषय में इसको कहने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। तो चलिए दोस्तों, अभी एक सिंपल सा मैं आपको लेआउट बता देता हूँ कि जो हम Sensibull में Option Chain यूज़ करते हैं उसमें आप यहाँ देख सकते हैं जो ये OI है, ये है ओपन इंटरेस्ट, यहाँ पे ये कॉल का OI है, यहाँ ये पुट का OI है, ओपन इंटरेस्ट है। हम सब आगे जानेंगे दोस्तों ओपन इंटरेस्ट क्या होता है, किस तरह काम करता है, ये सब आपको बताया जाएगा। और यहाँ पे कॉल ऑप्शंस हैं सारे, यहाँ पर पुट ऑप्शंस हैं सारे। तो हम ये भी देखेंगे कि जो आ, आ, जो क्या बोलते हैं ये कॉल ऑप्शंस जो हैं वो रेड में क्यों हैं और जो पुट ऑप्शंस हैं वो ग्रीन में क्यों हैं, ये भी हम जानेंगे आगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि ओपन इंटरेस्ट क्या होता है। तो ओपन इंटरेस्ट कह, हम उसे कहते हैं जहां पर एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ है बायर और सेलर के बीच में। मतलब अगर मैं और आप आप मुझे एक कॉन्ट्रैक्ट बेच रहे हैं निफ्टी टेन थाउजेंड का और मैं आपसे वो कॉन्ट्रैक्ट खरीद रहा हूँ, तो अगर मैं अभी Nifty nine nine thousand five hundred के आसपास मान लीजिए है और मेरा मैं आपसे एक कॉन्ट्रैक्ट खरीद रहा हूँ, कॉल कॉल ऑप्शन खरीद रहा हूँ आपसे, तो हम वो एक कॉन्ट्रैक्ट लिख रहे हैं, आप मुझे कॉन्ट्रैक्ट बेच रहे हैं, मैं वो कॉन्ट्रैक्ट खरीद रहा हूँ। तो यहाँ पर एक ओपन इंटरेस्ट क्रिएट हो चुका है, ठीक है। ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट मतलब ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट, सीधी सी बात है। हमने एक हमने अभी एक कॉन्ट्रैक्ट का खरीद और ख़रीदना बेचना किया है तो एक ओपन इंटरेस्ट हुआ। वहीं हम अगर मैं दस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट्स आपसे ख़रीदता हूँ तो ओ आई दस हज़ार हो जाएगा, ठीक है जी। चलिए, तो जैसा कि हमने अभी देखा कि किसी ने बेचा है और किसी ने ख़रीदा है, तो केवल यही हो रहा है मार्केट में दोस्तों कि एक ने बेचा है ऑप्शन और एक ने खरीद लिया है। तो अगर मैं इसी केस में पुट की बात करता हूँ, जैसे मैंने पहले कॉल की बात करी थी कि मैं दस हज़ार का कॉल खरीद रहा हूँ, वहीं मैं आठ हज़ार का पुट भी खरीद सकता हूँ। तो मैं जब आठ हज़ार का पुट खरीद रहा हूँ तो आप आठ हज़ार का पुट मुझे बेच रहे हैं, तो फिर से एक ओ आई जनरेट हो गया, फिर से एक ओपन इंटरेस्ट क्रिएट हो गया है। तो इस ओपन इंटरेस्ट के केस में ऑप्शन जो बायर है वो सोच रहा है कि पर्टिकुलर एक स्ट्राइक प्राइस पे जो मेरा स्टॉक है या मेरा जो इंडेक्स है वो उस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस के ऊपर जाएगा या वहाँ तक जाएगा। सीधी सी बात है कि अगर मैं दस हज़ार का कॉल खरीद रहा हूँ तो मैं ये सोच रहा हूँ कि ये दस हज़ार तक जाएगा, या मैं अगर आठ हज़ार का पुट खरीद रहा हूँ तो मैं सोच रहा हूँ ये आठ हज़ार आठ हज़ार तक जाएगा। वहीं ऑप्शन सेलर क्या सोच रहा है कि ये जो पर्टिकुलर स्टॉक इंडेक्स है वहाँ नहीं जाएगा। मतलब अगर मैं कॉल बेच रहा हूँ, मतलब आपने मुझे अगर कॉल बेचा तो आपका ये मानना है या आपकी ये सोच है, आप ये सोच रहे हैं कि दस हज़ार तक नहीं जाएगा। वहीं आप अगर मुझे पुट बेच रहे हैं तो आपकी ये सोच है कि आठ हज़ार तक नहीं जाएगा। ठीक है, सिंपल फंडा कॉल और पुट का, खरीद बेच। आप सोच रहे हैं नहीं जाएगा, मैं सोच रहा हूँ जाएगा। ठीक है, तो सवाल ये उठता है कि सही कौन है? भाई मैं सोच रहा हूँ वहाँ जान, मेरा सोचना है कि वहाँ जाना चाहिए, आप सोच रहे हैं कि वहाँ नहीं जाएगा, तो भाई इसमें सही कौन हो सकता है? तो आपको मैं कुछ सेकंड देता हूँ, आप सोचिए थोड़ा सा कि यहाँ पर सही कौन हो सकता है। तो जब ओपन इंटरेस्ट होता है तो इसका मतलब क्या है? तो चलिए हम उस जवाब को जानते हैं कि इसमें सही कौन है। बायर सही है, सेलर सही है, जो बोल रहा है जाएगा वो सही है, या जो बोल रहा है नहीं जाएगा वो सही है। तो तो हम ये पहले जानते हैं कि जब ओपन इंटरेस्ट क्रिएट होता है तो उसका मतलब क्या है कि कोई ऑप्शन बेचना चाह रहा है। तभी तो भाई जब मैं अगर मुझे खरीदना है, सपोज मान लीजिए मुझे खरीदना है, तो जब तक कि आप मुझे बेचेंगे नहीं तो मैं खरीद कैसे सकता हूँ? तो मतलब कोई ऑप्शन मुझे बेचना चाह रहा है, आप मुझे बेचना चाह रहे हैं ऑप्शन, राइट? आप अगर कंफर्टेबल हैं तभी तो मुझे बेचेंगे ऑप्शन, और मुझे अगर आप अगर कंफर्टेबल हैं ही नहीं बेचने में, तो मैं अगर खरीदने की चाह रखता भी हूँ तो भी मुझे कोई आ, मेरा डील तो ओपन इंटरेस्ट तो क्रिएट होगा नहीं, क्योंकि मुझे कोई बेचना ही नहीं चाह रहा। तो पहला दोस्तों, ओपन इंटरेस्ट क्यों क्रिएट हो रहा है? क्योंकि कोई ऑप्शन बेचना चाह रहा है और कोई खरीद रहा है, ठीक है। तो आमतौर पर ऑप्शन वह बेचता है जिसके पास पैसा होता है। आपको भी पता है ये चीज़ और मुझे भी पता है कि जो ऑप्शन बेच रहा है भैया उसके पास तो है पैसा, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसमें मार्जिन चाहिए होता है ऑप्शन बेचने में, ऑप्शन सेलर बनने में हमें थोड़ा ज़्यादा मार्जिन की रिक्वायरमेंट होती है। और आमतौर पर ऑप्शन खरीदने वाला रिटेल इन्वेस्टर होता है, रिटेल ट्रेडर आमतौर पर ऑप्शन बायर होता है, क्योंकि उसमें कम पैसा लगता है। हमें लगता है भैया हम थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करेंगे, ज़्यादा पैसा लेके मार्केट से घर चले जाएंगे, ठीक है। और आमतौर पर इंस्टीट्यूशंस ही सही होते हैं। मतलब दोस्तों जैसा मैंने आपको पहले बोला कि आमतौर पर ऑप्शन तो वही बेचता भैया जिसके पास पैसा होता है, ठीक है। जैसे कि पैसा किसके पास होगा? जो बड़े इंस्टीट्यूशंस होंगे, जो बड़े इन्वेस्टर्स होंगे, उनके पास पैसा होगा, राइट। अब जो व्यक्ति अपना इतना बड़ा अमाउंट दाव पे लगाने जा रहा है, उसके पास कोई ना कोई एज तो होगी, कोई ना कोई इंफॉर्मेशन तो होगी, कोई ना कोई जानकारी तो होगी, कोई ना कोई टूल्स होंगे, जो एक्सपर्ट्स होंगे जो उसको ये बता रहे होंगे कि ये वहाँ तक नहीं जाएगा या ये वहाँ तक नहीं जाएगा। कुछ तो उसके पास टूल होगा, तभी तो वो इतना बड़ा पैसा अपना रिस्क पे डाल रहा है। वहीं ऑप्शन जो बायर है, रिटेल है, उसके, उसके पास खोने के लिए क्या है, दो हज़ार तीन हज़ार रुपये, राइट। तो उसके, उसके सही होने की संभावनाएँ जो हैं वो थोड़ी कम लगती हैं मुझे। और ये इस चीज़ से आप भी दोस्तों सहमत करेंगे, क्योंकि इंस्टीट्यूशन के पास अच्छा मॉडल सिस्टम है मार्केट एनालाइज करने के लिए, इतने एक्सपर्ट्स बैठे हैं उनके पास, उनके पास इनसाइड इंफॉर्मेशंस होती हैं। तो आम तौर पर जो है, जो भैया बात ऐसी है कि जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं वही जीतते हैं, वही सही होते हैं। तो इस बात पे तो हम आ गए एक, एक लाइन पे कि कौन सही है भैया, तो जो ऑप्शन सेलर है उसके सही होने के आम तौर पर चांसेस ज़्यादा होते हैं। बाकी चांसेस बायर के भी हो सकते हैं जीतने के, वो कोई बड़ी बात नहीं है, बट आम तौर पर यूजुअली अगर बात कहूँ तो इंस्टीट्यूशंस के जीतने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट मतलब अगर कॉल की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो अगर कॉल पे ज़्यादा इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है दोस्तों, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा कि अगर कॉल ऑप्शन है, कॉल पे अगर ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है, मतलब कॉल बहुत ज़्यादा बेचा जा रहा है बड़े इंस्टीट्यूशंस की तरफ से, तो उनका सीधी सीधी सोच क्या है दोस्तों कि इस लेवल से वो ऊपर नहीं जाएगा। मतलब स्टॉक या इंडेक्स अगर कॉल में ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है, मतलब ज़्यादा सेलर है, मतलब वहाँ पर जो बड़े प्लेयर्स हैं वो बेट लगा के बैठे हैं कि इससे ऊपर तो भैया ये नहीं जाएगा तो नहीं जाएगा। वहीं अगर मैं पुट की बात करता हूं तो उनका ऐसा मानना है कि इस लेवल से नीचे नहीं जाएगा, क्योंकि पुट में सेलिंग हो चुकी है, सेलिंग बहुत ज़्यादा हो चुकी है, तो सेलर जो सेल कर रहा है वो कौन है, बड़ा इंस्टीट्यूशन है, और अगर वो सेल कर रहा है तो इसका मतलब क्या है, पुट सेल करने का मतलब दोस्तों क्या है, बायर के अगेंस्ट। बायर क्या चाहता है कि नीचे जाए, बट वो क्या चाहेगा कि नीचे नहीं जाए, ठीक है। तो अगर पुट में ज़्यादा है ओपन इंटरेस्ट तो मतलब क्या है, इससे नीचे नहीं जाएगा, और कॉल में अगर ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है तो इससे मतलब इस लेवल से ऊपर नहीं जाएगा। तो दोस्तों अगर इसको आपको समझने में अगर थोड़ी सी भी दिक्कत हो रही है तो वापस इस चीज़ को रिवाइंड करिए और एक बार फिर से इसको सुनिए अच्छे से, और चाहिए तो दो मिनट इसको पॉज करिए और इसको एनालाइज करने की, इसको डाइजेस्ट करने की कोशिश करिए। तो बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं दोस्तों कि Option Chain को कैसे पढ़ा जाए। तो हम तो ये समझ गए अभी तक कि कॉल में ज़्यादा इंटरेस्ट है तो भैया वो ऊपर नहीं जाएगा, पुट में ज़्यादा इंटरेस्ट है तो वो नीचे नहीं जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पर जो आपको डायग्राम दिख रहा है इसकी हम बात करेंगे अभी, तो जब कॉल का ओपन इंटरेस्ट बढ़ता है तो क्या होता है, कोई बड़ा इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशन सोच रहा है कि ये उस लेवल से ऊपर नहीं जाएगा। कॉल का ओपन इंटरेस्ट बढ़ गया तो वो ऊपर नहीं जाएगा, और वे ज़्यादातर सही होते हैं, जैसा कि हमने बात करी अभी। कोई ज़्यादा संभावना नहीं है, आ, कोई ज़्यादा, कई ज़्यादा संभावना है कि स्ट्राइक का लेवल पार नहीं होगा। मतलब ये जो स्ट्राइक है वो एज अ रेजिस्टेंस काम करेगा। ये जो ऑरेंज में, जो रेड में हमको दिख रहा है यहाँ पे ओपन ओपन इंटरेस्ट, ये एज अ रेजिस्टेंस काम करेगा, क्योंकि यहाँ पर कई सारे जो बड़े इंस्टीट्यूशन है उन्होंने कॉल को सेल किया हुआ है। वहीं अगर मैं पुट ऑप्शन की बात करता हूं तो पुट ऑप्शन में अगर ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है तो मतलब क्या है, कोई बड़ा इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशन सोच रहा है कि वो इससे नीचे नहीं जाएगा। तो मतलब ये क्या बन गया दोस्तों, ये बन गया एक तरह का सपोर्ट। तो अगर कॉल का ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है तो वो रेजिस्टेंस है, पुट का ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है तो वो। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ज़ीरोधा से आप किस तरह option chain, Sensibull option chain का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जब भी आप किसी भी इंडेक्स या फ्यूचर के ऊपर जाकर यहाँ पे मोर पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे Option Chain का ऑप्शन, Option Chain का ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपली आप किसी ऑप्शन पे भी जाएंगे तो भी आपको Option Chain यहाँ पे दिखाएगा, और अगर फ्यूचर पे भी जाते हैं तो भी आपको Option Chain यहाँ पे दिखाई देगा। तो सिंपली मैं क्या क्लिक करता हूँ यहाँ पे, मैं क्लिक करता हूँ और Option Chain पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो मुझे एक छोटा सा यहाँ पे Option Chain मुझे दिखाई दे जाता है। दो मिनट, ओके। तो यहाँ पे मुझे यहाँ पे छोटा मिनिएचर Option Chain मुझे ज़ीरोधा यूजर्स के लिए दिखता है। यहाँ पे ये जो रेड में है ये क्या है, ये पुट ओ आई है, और जो ग्रीन में है ये कॉल ओ आई है दोस्तों। तो अगर मुझे पूरी फुल Option Chain अगर देखना है तो मैं सी फुल Option Chain पे क्लिक करता हूँ और मुझे Sensibull के इस वेबसाइट पर लेकर जाता है, Sensibull की साइट पे लेकर जाता है। और ये दोस्तों ये ये जो फीचर है ये भी एकदम फ्री फीचर है, तो इसे भी आप जाइए और इसको आप ट्राई कर सकते हैं। तो इसका कोई भी किसी तरह का चार्ज नहीं है।
ज़ीरोधा यूज़र्स के लिए भी और जो दूसरे अदर प्लेटफॉर्म यूज़र्स हैं उनके लिए भी। तो अगर मैं अभी दोस्तों यहाँ पे निफ्टी का ये जो Option Chain देख रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे ये जो ये जो दिख रहा है यहाँ पर ten point nine, five point seven, six point three, ये मुझे ओ आई दिख रहा है लाख्स में, मतलब लैक्स में। मतलब यहाँ पे दस लाख का ओपन इंटरेस्ट है, यहाँ पाँच का ओपन इंटरेस्ट है, यहाँ पे छः लाख का ओपन इंटरेस्ट है। और यहाँ पे जो मुझे ग्रीन में दिख रहा है, ग्रीन में जो मुझे ओ आई दिख रहा है, ये है कॉल का ओपन इंटरेस्ट। तो जैसा कि हमने अभी बात करी थी दोस्तों कि जो कॉल का ओपन इंटरेस्ट है वो क्या है, वो रेजिस्टेंस है, और जो पुट का ओपन इंटरेस्ट क्या है भाई, वो सपोर्ट है। तो सपोर्ट मुझे कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे सबसे बड़ा सपोर्ट मुझे दिख रहा है 7.8, जहाँ पर ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है मुझे, तो 9700 पर मुझे सपोर्ट दिखाई दे रहा है यहाँ पर। और अगर मैं रेजिस्टेंस की बात करूँ तो मुझे 10,000 पे बहुत बड़ा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, जो कि 10 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये जो मैं देख रहा हूँ ये अभी वीकली एक्सपायरी का देख रहा हूँ। वीकली एक्सपायरी को अगर मैं मंथली एक्सपायरी में भी बदलता हूँ ट्वेंटी एट में, तो अभी ये जो है, जो Option Chain है वो पूरी तरह मैच्योर नहीं हुआ है। इसको आपको मैच्योर होने देने के लिए थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। एक दो हफ्ते बाद जब इसको देखेंगे आप तो ये एक्चुअली में मैच्योर होगा और इसकी इन्फॉर्मेशन पे एक्चुअली आप रिलाई कर सकते हैं। बट आप जो वीकली ऑप्शन है, जो वीकली एक्सपायरी है, जो 7 मई की जो अगर वीकली एक्सपायरी की, इस वीक की एक्सपायरी की बात करता हूँ, तो उसके केस में ये जो Option Chain है वो अच्छी खासी मैच्योर दिख रही है, बट मंडे को ये और ज़्यादा मैच्योर हो जाएगी। तो अगर आपको इसमें से अगर पता लगाना है कि रेजिस्टेंस कहाँ है, सपोर्ट कहाँ है, तो आप इजीली यहाँ पे पता लगा सकते हैं। तो जो रेड में जो है दोस्तों, इसलिए मैं बता रहा था कि जो रेड में है वो है रेजिस्टेंस और जो ग्रीन में है वो है सपोर्ट, तो आपको याद रखने में आसानी हो इसलिए। दोस्तों एक इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ और ये भी है कि अगर मैं यहाँ ओपन इंटरेस्ट में जाता हूँ, इस ओपन इंटरेस्ट पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ इस मेन्यू में, तो मैं पिछले जो भी ओपन इंटरेस्ट रहे हैं, तो यहाँ पे भी अगर मैं इसमें ओपन इंटरेस्ट पे क्लिक करता हूँ तो बैक, आ, मैं पीछे जाकर ये भी देख सकता हूँ कि क्या-क्या ओपन इंटरेस्ट रहा है और वो किस तरह उसने एक्ट किया है। तो अगर सपोज़ मुझे जानना है कि भाई, सपोज़ 3 अप्रैल के आसपास कितना ओपन इंटरेस्ट था, तो ये इतना था ओपन इंटरेस्ट भाई, जो पुट का था पुट ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा था, कहाँ कहाँ पे था, ये 9500 की स्ट्राइक पे था, एक 10,000 की स्ट्राइक पे था। वहीं इसमें अगर हल्का से और आगे बढ़ता हूँ तो यहाँ पे मुझे धीरे धीरे ओपन इंटरेस्ट बढ़ना चालू हो जाता है और 10,000 पे घटना चालू होता है और 9,000 पे उतना ही रहता है, फिर से 10,000 पे बढ़ जाता है। तो आप पीछे जाके भी ये देख सकते हैं कि टोटल कितनी कॉल्स राइट हुई हैं, कितनी पुट्स राइट हुए हैं, पीसीआर रेशो क्या है और उस टाइम पे मार्केट ने उस पर कैसा रिएक्ट किया है। तो आप ये भी जाके यहाँ पे इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं, इससे खेल सकते हैं दोस्तों। तो आप को मैं एक एक अच्छा सजेशन ये भी देता हूँ कि आप जाइए Sensibull की साइट पर और यहाँ पर जितने ऑप्शंस हैं आप उनको जाके टेस्ट करिए, उन उन्हें आप आप ट्राई करिए, उन उन्हें आप, उनसे आप प्ले करिए कि यहाँ पर क्या था और बैक टेस्ट करिए कि जाके इस तारीख पे जब इतना ओपन इंटरेस्ट था तब मार्केट ने किस तरह रिएक्ट किया और जब ओपन इंटरेस्ट धीरे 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 घटना या बढ़ना चालू हुआ, अब देखा आपने धीरे धीरे यहाँ पे कॉल का ओपन इंटरेस्ट भी बढ़ रहा है जैसे जैसे हम आगे बढ़ते रह रहे हैं। तो पहले आपने देखा केवल पुट का ओपन इंटरेस्ट था, मतलब मार्केट केवल नीचे गिरे जा रहा था, गिरे जा रहा था, रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस को मिल रहा था। अब धीरे धीरे यहाँ पे सपोर्ट भी बनना शुरू हो गया, जैसे आप देख रहे होंगे अब धीरे धीरे यहाँ पे सपोर्ट बनना शुरू हो गया और जो पुट पुट की राइटिंग थी वो कम हो चुकी है और कॉल की राइटिंग इस पर्टिकुलर स्ट्राइक पे ज़्यादा हो चुकी है। आ, तो दोस्तों आप पीछे जाइए और इस चीज़ को सॉरी पुट और कॉल को यहाँ पे देखिए, मैं मैंने शायद उल्टा बता दिया है। तो यहाँ पे पुट की जो राइटिंग है वो चालू हो गई, सपोर्ट वापस आना चालू हो चुका है, रेजिस्टेंस यहाँ पे कम होने होने हमें होता होता यहाँ पे दिख रहा है। तो जैसा अब आप देखेंगे 30 अप्रैल पर तो यहाँ पर आपको ज़्यादा पुट का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है और कॉल का कम दिख रहा है, मतलब जो सपोर्ट है वो ज़्यादा है, मतलब मार्केट बुलिश धीरे धीरे बन रहा है। तो आप ये भी यहाँ पे जाके टेस्टिंग इसकी कर सकते हैं। तो जैसा हमने अभी देखा दोस्तों कि जो रेड में है वो है कॉल का OI और जो ग्रीन में है वो है पुट का OI। जो पुट का OI है वो है सपोर्ट और जो कॉल का OI है वो है रेजिस्टेंस, जो कि जस्ट अभी अभी के अभी हमने देखा Option Chain पर Sensibull की। जैसे फिर से दिखा देता हूँ आपको, जो ये जो कॉल का OI है ये रेड में है, मतलब ये क्या है दोस्तों, ये रेजिस्टेंस है, रेड में है रेजिस्टेंस, और जो पुट का OI है वो ग्रीन में है, ग्रीन में है मतलब सपोर्ट। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के हम जानते हैं कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन होते हैं। तो आपको अगर मैं ये कहूँ कि अभी जैसा हमने देखा कि जैसे अगर मैं अभी आप सिंपल सी ये बात कहूँ कि मैं जो ओपन इंटरेस्ट मैंने अभी देखा वो किसी एक स्ट्राइक पे नहीं था, वो दो तीन स्ट्राइक्स पर था। एग्रीड। हमने एक 10 लाख का ओपन इंटरेस्ट भी देखा, एक 6 लाख का ओपन इंटरेस्ट भी देखा, एक 7 लाख का ओपन इंटरेस्ट भी देखा। तो <clears throat> अलग-अलग स्ट्राइक्स पे अलग-अलग ओपन इंटरेस्ट हमको मिल रहे थे। तो पहला कि अगर बहुत ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है तो इसका मतलब वो रेजिस्टेंस है, ठीक है। कॉल ऑप्शन की अगर मैं बात कर रहा हूं तो अगर कॉल ऑप्शन में बहुत ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है तो वो रेजिस्टेंस है, और अगर पुट ऑप्शन में बहुत ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है तो वो सपोर्ट है। ये हम अभी तक समझ चुके हैं। आगे बढ़ता हूं कि अगर पास की दूरी, मतलब पास की किसी दूसरी स्ट्राइक प्राइस पर अगर ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट होता है तो क्या होता है, तो ये जोन आमतौर पर रेजिस्टेंस जोन कहलाता है, ठीक है। रेजिस्टेंस जोन क्या होगा दोस्तों, एक जोन हो सकता है कि भाई मैं बोलता हूं दस हजार दस हज़ार से दस हज़ार एक दस हज़ार एक सौ तक, ये जो है वो एक रेजिस्टेंस जोन है। वहीं अगर मैं पास की दूरी पर पुट स्ट्राइक पर ज़्यादा इंटरेस्ट होता है, ओपन इंटरेस्ट होता है, तो ये जोन आमतौर पर सपोर्ट जोन हो सकता है। मतलब अगर मैं बोलूँ कि 9000 पर मेरा एक बड़ा ओपन इंटरेस्ट है और अगला ओपन इंटरेस्ट मेरा 9100 पर है, तो मेरा 9000 और 9100 तक जो मेरा जोन है वो मेरा एक सपोर्ट जोन कहलाएगा। तो इसको मैं फिर से जाके अगर अपने Option Chain में देखता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ कि आ, सब मान लीजिए अभी अगर सपोज सपोज कि ये जो दस हज़ार है, ये जो सॉरी दस लाख जो है वो दस हज़ार पर इसने स्ट्राइक पर ओपन इंटरेस्ट हमको बहुत ज़्यादा दिख रहा है, ठीक है। और वहीं अगर इस पे मेरा अगर तीन लाख की जगह सात या आठ लाख होता तो मैं ये कह सकता था कि यहाँ पे जो है ओपन इंटरेस्ट इस जोन में दस हज़ार और दस हज़ार एक सौ की जोन में जो ओपन इंटरेस्ट है वो मुझे दस प्लस तीन तेरह लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। तो ये जो ये जो जोन होगा ये मेरा रेजिस्टेंस जोन हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल समझ गए आप ये चीज़। आगे बढ़ते हैं। वहीं अगर मैं पुट ऑप्शन की बात करता हूं तो पुट ऑप्शन में अगर ये दो जोन अगर मैं ले लूं, ये वाला जोन और एक ये वाला जोन, तो अगर 9700 और 9600 इन दोनों को अगर मैं कंबाइन करता हूं तो यहाँ पे मुझे मोटा मोटी 15 लाख का ओपन इंटरेस्ट मिल रहा है। तो ये मेरा क्या है, एक सपोर्ट जोन हो जाएगा बड़ा, 9700 से 9600। तो बात ऐसी है दोस्तों, ये जोन्स हम क्यों डिफाइन करते हैं, क्योंकि देखिए ऐसा नहीं होता है कि 9700 पे स्टॉक आया, टिक किया और वापस ऊपर चला गया। वो 9700 थोड़ा सा नीचे भी जा सकता है, थोड़ा सा वापस ऊपर भी उसके फिर बाद में ऊपर आ सकता है, 9600 के पास भी जा सकता है, वहां से ऊपर आ सकता है। तो ये जो है वो बड़ा, बहुत बड़ा एक सपोर्ट जोन कहलाएगा, उसके लिए जोन होगा जिसमें वो बाउंस बैक करने की उसकी संभावना बढ़ जाती है। तो ये सिंपल हम जोन की थ्योरी समझ गए। अब हम इसको जानते हैं रियल लाइफ एग्जाम्पल से, उदाहरण से इसको हम और अच्छे से इलेबोरेट करने की इसको कोशिश करते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू जानते हैं कि जैसा हमने अभी देखा था, ये तो हम डिस्कस कर चुके हैं भाई कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे सपोर्ट है। तो अगर मैं निफ्टी के बजाय सपोज अगर आपको, हाँ जैसे मैं पहले एक चीज़ वो, वो भी दिखाता हूँ कि अभी मैं वीकली ऑप्शंस की यहाँ पे बात कर रहा था, ठीक है जी। तो जैसा मैंने आपको कहा था कि नंबर्स बड़े होने चाहिए, तो यहाँ पे मुझे नंबर्स अच्छे खासे दिख रहे हैं भाई, 10 लाख दिख रहा है, 5 लाख दिख रहा है, 3 लाख, 4 लाख, 6 लाख। और वहीं अगर मैं अगर इस मंथ की एक्सपायरी के लिए देखता हूँ तो मंथ की एक्सपायरी में अभी क्या है, महीना शुरू हुआ ही हुआ है, तो उतना ये जो आप देख रहे होंगे कि जो Option Chain है उतना मेच्योर नहीं हुआ है। बट अगर मैं छोटा सा इसमें मुझे ग्लिम्स अगर देखने को मिल रहा है तो मंथली एक्सपायरी में मुझे रेजिस्टेंस दिख रहा है दस हज़ार पर, जो कि मुझे वीकली एक्सपायरी में भी दिख रहा था। बट मंथली एक्सपायरी में मुझे 9500 जो है वो बड़ा सपोर्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो अगर मैं वीकली की बात करता हूँ दोस्तों, तो अगर मैं वीकली ऑप्शंस पे जाता हूँ तो वीकली ऑप्शन से मुझे यहाँ पर 9700 बहुत बड़ा सपोर्ट दिख रहा है और 10000 रेजिस्टेंस दिख रहा है। वहीं मंथली में मुझे रेजिस्टेंस तो 10000 ही दिख रहा है, बट जो सपोर्ट है वो 9500 के आसपास दिख रहा है, जो कि यहाँ पे भी अच्छा खासा इसका अमाउंट बिल्डअप है। तो तो दोस्तों ये एक सिंपल सा, और मैं आपको हाँ एक चीज़ ये भी बताता हूँ, जैसे अगर सपोज मैं निफ्टी की जगह कोई दूसरा स्टॉक लेता हूँ, जैसे एसबीआई में लेता हूँ, तो एसबीआई की अगर मैं Option Chain देखता हूँ तो एसबीआई की Option Chain भी आपको काफ़ी यहाँ पर मैच्योर्ड दिखेगी। जैसे 70 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, 44 लाख का ओपन इंटरेस्ट, 40 लाख का ओपन इंटरेस्ट, और वो इस मंथ की एक्सपायरी के लिए आपको यहाँ पे दिख रहा है। वहीं अगर मैं एक्सपायरी इसकी अगले महीने की कर दूँ, मतलब इस महीने के ना रह के अगले महीने की रहती है, तो यहाँ पे मुझे ओपन इंटरेस्ट पे जो पहले सत्तर सत्तर लाख जो ओपन इंटरेस्ट दिख रहा था वो केवल point seven, point one, point four, point three, point two इतना कम मिल रहा है। तो इस ओ, इस Option Chain पे मैं उतना रिलाय नहीं कर सकता हूँ जितना कि मैं मंथली वाले Option Chain पे रिलाय कर सकता हूँ। तो जैसा कि आपको दिख भी रहा है दोस्तों कि यहाँ पे एस बी आई में मुझे अगर मैं आ, इसका मैंने मंथली एक्सपायरी कर दिया, तो अगर ये 190 पे मुझे दिख रहा है यहाँ पर एस बी आई, तो यहाँ पे मुझे ये 200 पे इसका बड़ा कहिए कि रेजिस्टेंस है अभी, और इसका जो सपोर्ट है वो मुझे 180 के आसपास का यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इससे आप बहुत बड़ा एक अनुमान लगा सकते हैं। और अगर मैं जैसे कई दूसरा अनुमान आपने लगा लिया भाई कि यहाँ पे रेजिस्टेंस आपको यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा है कि यहाँ पे कॉल की जो राइटिंग है वो काफ़ी ज़्यादा हुई है पुट की राइटिंग से, तो, तो आपको ये हमें यहाँ पे अच्छे से समझ में आ रहा है कि इसके जो, इसके लिए जो रेजिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है सपोर्ट के रिगार्डिंग। तो मतलब यहाँ पे जो मैं कहिए कि ये जो है वो उसका आप आ, सेल जोन कह लीजिए और ये आपका बाय जोन कह लीजिए। तो सेलिंग यहाँ पे ज़्यादा हुई है बाइंग के मुकाबले। तो वहीं अगर मैं यहाँ पे टाटा मोटर्स का स्टॉक देखता हूँ तो मैं आ, अच्छा अभी अगर मैं इसको लोड होने देता हूँ एक बार, जी हाँ, तो अभी अगर आप इसमें देखेंगे तो यहाँ पे 100 पे आपको काफ़ी बड़ा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा होगा कि 25 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट क्रिएट हो चुका है मंथली एक्सपायरी के लिए। वहीं सपोर्ट की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे सपोर्ट इसका 80 पे मुझे मिल रहा है। तो अगर मैं सपोज जाता हूँ टाटा मोटर्स के इस पे चार्ट पे, तो आप देखेंगे दोस्तों कि वहाँ पे मुझे 80 पे सपोर्ट मिल रहा था, तो यहाँ पे मुझे अब 80 पे सपोर्ट मिल रहा है और 100 पे यहाँ मुझे रेजिस्टेंस मिल रहा है। तो ये जो जोन हो जाएगा वो इसका एक रेजिस्टेंस जोन हो जाएगा। 100 से 110 के बीच में इसका एक रेजिस्टेंस जोन है। अगर ये इससे आगे निकलता है तो इससे और आगे जाएगा, और वैसे चांसेस हैं कि इससे नीचे गिरने के, क्योंकि सेलर बोल रहे हैं, बोल रहे हैं कि यहाँ से ऊपर ये नहीं जाएगा।
और तो चलिए, और सिंपल अगर मैं इसमें कोई दूसरे स्टॉक ऐसा नॉन फेमस स्टॉक अगर मैं उनको बोलूँ, उनको लेता हूँ, जैसे आइशर मोटर्स, जैसे हमने जिसकी पहले बात करी थी, तो उनका जो ओपन इंटरेस्ट है, एक बार मैं लोड होने देता हूँ उसको, तो आप देखेंगे यहाँ पे zero, zero point zero, zero point zero, zero point zero, तो यहाँ पे इतनी अच्छी राइटिंग हुई नहीं है जैसा कि हमने एस बी आई और टाटा मोटर्स के केस में देखा था। तो दोस्तों आपको जो वेल नोन स्टॉक्स हैं उन्हीं के Option Chain पे आपको रिलाई करना है, आ, दूसरे ऑप्शन चेन्स पे आपको उतना रिलाई नहीं करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये तो हमने देख लिया कि ऑप्शन सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन के बारे में हम जान चुके हैं। तो आगे बढ़ते हैं। आ, अगला हमारा जो टॉपिक आता है वो होता है, वो आता है पीसीआर माने पुट कॉल रेशो। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कह लीजिए इन्फॉर्मेशन है जिसमें आप तुरंत एक बार देख के आपको समझ में आ जाएगा कि पुट राइटिंग ज़्यादा हुई है कॉल राइटिंग ज़्यादा हुई है, क्योंकि हमको तो अल्टीमेटली यही पता करना है कि पुट में ज़्यादा राइटिंग है कॉल में ज़्यादा राइटिंग है। अगर पुट में ज़्यादा राइटिंग है तो मतलब है कि वहाँ पे सपोर्ट बन चुका है, अगर कॉल में ज़्यादा राइटिंग है तो वहाँ पे रेजिस्टेंस बन चुका है। ठीक है जी। दूसरी बात कि पीसीआर जो है वो Option Chain से आता है। तो दोस्तों ये एक, एक तरह का शॉर्टकट कह लीजिए वो है। तो हमेशा Option Chain को ही आपको जाके देखना है। ये एक आप ग्लिम्स ले सकते हो बाहर से कि हाँ भाई पीसीआर क्या मिल रहा है, पुट में से पुट की ज़्यादा है या कॉल की ज़्यादा है, बट आपको कंफर्म जाके Option Chain से ही करना है, Option Chain को ही ज़्यादा आपको देखना है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है दोस्तों कि पुट और कॉल का मैं अगर मैं एक तरह से रेशो लेता हूँ, पुट डिवाइडेड बाय कॉल, तो ये पीसीआर रेशो मुझे मिलता है। तो अगर पीसीआर ज़्यादा है तो मतलब क्या है, बुलिश हूं मैं, पुट ज़्यादा है और कॉल कम है, मतलब अगर पीसीआर ज़्यादा है तो अगर इसकी वैल्यू पुट बाय कॉल की वैल्यू अगर ज़्यादा है तो मतलब क्या है, पुट ज़्यादा है और कॉल कम है, तभी तो वही वैल्यू इसकी ज़्यादा आएगी। मतलब अगर पुट दो है और कॉल एक है तभी तो भाई इसकी टोटल वैल्यू टू आएगी, राइट। दूसरा, बड़े जो सेलर्स हैं, जो बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं, जो सेलर हैं, वो पुट को बेचना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं अगर पीसीआर बुलिश है तो, ठीक है। इसका मतलब वो कह रहे हैं कि मार्केट ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा। और वहीं दोस्तों अगर पीसीआर कम है तो मतलब क्या है इसका, मार्केट बेयरिश है, मतलब कॉल ज़्यादा है और पुट्स कम है। मतलब यहाँ पर ये कॉल ज़्यादा है और पुट कम है, तभी इसकी वैल्यू टोटल आ, क्या कह लीजिए कि आ, कम आएगी। तो मतलब क्या, इसका मतलब ये है कि कॉल अगर ज़्यादा है तो सेलर कॉल को बेचना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि वो सोच रहे हैं मार्केट ज़्यादा नीचे जाएगा, मतलब बेरिश है मार्केट। तो कम पीसीआर मतलब बेरिश और ज़्यादा पीसीआर मतलब बुलिश। तो सिंपल भाषा में आप केवल इतना याद रखिए, इसको हम और समझते हैं आगे। तो अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ तो ज़्यादा पीसीआर मतलब एक से ज़्यादा, ठीक है। अगर एक से ज़्यादा होता है, अगर इसकी वैल्यू एक होती है तो मतलब पुट और कॉल दोनों बराबर हैं, ठीक है।
तो पीसीआर ज़्यादा होने के लिए एक से ज़्यादा होना पड़ेगा, तो पुट को ज़्यादा होना होना पड़ेगा। तो अगर पुट ज़्यादा है, जैसा आपको पुट यहाँ बड़ा दिख रहा होगा और कॉल छोटा दिख रहा है, तो पुट ज़्यादा है, कॉल कम है, तो बड़े बड़े सेलर्स पुट को बेचना पसंद कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि पुट ज़्यादा है, इसका मतलब ये एक बुलिश सिग्नल है, ठीक है। पर अगर पीसीआर ज़्यादा हो जाता है, मतलब 1.3, लगभग 1.3 से भी ज़्यादा हो जाता है, तो ये एक ओवरबॉट जोन में चला जाएगा, मतलब ज़्यादा खरीद, इसको मतलब समझ लीजिए इसको ज़्यादा खरीद लिया गया है, तो ये ओवरबॉट सिग्नल भी हो सकता है और मार्केट वापस वापस बेरिश हो सकता है, वापस मार्केट उल्टा गिर सकता है। ये आपको समझ में आ गया। चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे सिग्नल की तरफ। अगर पीसीआर कम है तो मतलब क्या है कि कॉल ज़्यादा है। आपने पहले देखा अभी यहाँ पर पुट ज़्यादा थे, यहाँ पर कॉल ज़्यादा है, तो बड़े सेलर कॉल बेचना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, मतलब ये बेरिश सिग्नल है। और अगर पुट की तरह, इसकी तरह ही अगर कॉल भी ज़्यादा बेच कर अगर ये ओवर सेल जोन में चला जाता है, अगर दोस्तों इसको मैं ओवर सेल बोल देता हूँ, ओवर बॉट की जगह ओवर सेल जोन में अगर चला जाता है, तो अगर इसके ओवर सेल जोन में चला जाता है तो उस टाइम पर भी मार्केट के फिर से बुलिश होने की संभावना हो सकती है। तो आप केवल इसको जाके Option Chain से आपको हमेशा कंफर्म करना है। ये मैं आपको एक सिंपल सा सिंपल सा एक मैं फंडा दे सकता हूँ कि पीसीआर को आप देखिए और फिर जाके Option Chain में भी इसको डिटेल्ड एनालिसिस का करिए। बात आती है सिंपल, इस सेंटेंस को मैं और गौर करके फिर से कहना चाहूँगा कि निफ्टी, बैंक निफ्टी और बड़े स्टॉक्स पर ही पीसीआर काम करता है। जैसे कि हमारा Option Chain जो है, सिंस जो पीसीआर वो Option Chain से ड्रिवन है, Option Chain से आ रहा है, तो जिस तरह Option Chain भी निफ्टी, बैंक निफ्टी और बड़े स्टॉक्स पे काम करता है, वैसे ही पीसीआर भी इन्हीं चीज़ों पर काम करता है। चलिए दोस्तों देखते हैं कि मैं आपसे ये बार-बार क्यों कह रहा हूँ कि Option Chain में जाके आपको डिटेल एनालिसिस करना है, केवल पीसीआर को देखकर आपको मार्केट का डिसीजन नहीं लेना है। तो अगर मैं इस इन्फो बटन पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो मुझे यहाँ पता चल जाता है भाई कि जो पीसीआर है वो 1.44 है, मतलब ये बुलिश बता रहा है मुझे यहाँ पे सिग्नल। बट यहाँ पे एक छोटी सी ट्रिकी चीज़ मैं आपको एक ट्रिक कॉन्सेप्ट बताता हूँ अगर, कि पीसीआर कैसे कैलकुलेट होता है। पीसीआर जैसे कि मैंने आपको बताया कि भाई टोटल कॉल में कितने रिटर्न हुए कॉन्ट्रैक्ट कितने लिखे गए हैं और पुट में कितने कॉन्ट्रैक्ट लिखे गए हैं, इन दोनों का जो रेशो होता है, पुट और कॉल का जो रेशो रहेगा कॉन्ट्रैक्ट्स का, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स का, वो मुझे मिलेगा यहाँ पे पीसीआर रेशो मुझे मिल जाता है। ठीक है दोस्तों, बट अगर सपोज मैं, मैंने क्या किया कि यहाँ पर मैंने कॉल्स में आउट ऑफ द मनी अगर मैं यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट अगर मेरे मिलते हैं मुझे, सपोज ग्यारह हज़ार बारह हज़ार पे मुझे कॉन्ट्रैक्ट मिलते हैं, तो I am very much sure कि उतना बारह हज़ार तो नहीं टच करेगा इस वीक में, राइट। बट ये पीसीआर मुझे, पीसीआर ये तो सारे कॉन्ट्रैक्ट्स को कंसिडरेशन में लेगा, तो ये उन कॉन्ट्रैक्ट्स को भी कंसिडरेशन में लेगा जो कि एट द मनी से काफ़ी दूर हैं, मतलब जो या तो काफ़ी इन द मनी है या काफ़ी आउट ऑफ द मनी है, उन कॉन्ट्रैक्ट्स को भी ये कंसिडरेशन में लेता है। बट एक्चुअल में केवल मुझे उन्हीं कॉन्ट्रैक्ट्स को कंसिडरेशन में लेना है जो मेरे एटीएम के पास में हैं। तो जो जो कॉन्ट्रैक्ट्स, कॉन्टैक्ट्स में, कॉन्ट्रैक्ट्स मेरे एटीएम के पास में हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट मैं यहाँ पे एटीएम के पास में है, उसी को मुझे कंसिडरेशन में लेना है। इसलिए अगर मैं Option Chain में आकर पीसीआर को रिकन्फर्म करता हूँ तो मेरे एनालिसिस के लिए ही ये ज़्यादा अच्छा है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, जानते हैं मैक्स पेन क्या होता है। तो मैक्स पेन ये होता है कि सिंपल, अब तक हम ये जान चुके हैं कि इस मार्केट को आमतौर पर सेलर चलाते हैं, मतलब ये जो मार्केट है वो बड़े पैसे वालों का मार्केट है, ये हमको पता है, और वो हमेशा जीतते हैं, ये भी हमको पता है। तो एक्सपायरी उस लेवल पर होती है जहां पर सेलर को सबसे कम नुकसान होता है। मतलब अगर आपने मुझे दस हज़ार पे निफ्टी अगर बेच दिया है तो जो निफ्टी एक्सपायर होगा वो दस हज़ार के आसपास ही होगा। तो वहां पर क्या होगा कि सेलर को सबसे कम नुकसान होगा। तो अगर दस हज़ार पर भी निफ्टी एक्सपायर होता है तो सेलर को सबसे कम नुकसान होगा। तो उस पॉइंट को जहां पर एक्सपायर होने पर सेलर को सबसे कम नुकसान होगा उसको मैं मैक्स पेन पॉइंट कहूंगा। तो एक्सपायरी मैक्स पेन स्ट्राइक के पास होती है, सिंपल सी बात है भाई, जहां पे एक्सपायरी हो रही है उसी को मैक्स पेन कहा जाएगा। तो एक्सपायरी जो होगी मैक्स पेन स्ट्राइक के पास होगी। तो मतलब जहां पर ज़्यादा कॉल, जहां पर ज़्यादा सेलिंग हुई है उसी के आसपास एक्सपायरी होती है और उस स्ट्राइक को मैक्स पेन स्ट्राइक भी कहा जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि ओपन इंटरेस्ट में बदलाव यानी चेंज इन ओपन इंटरेस्ट क्या होता है। तो अगर मैं आपको बोलूं कि ओपन इंटरेस्ट जो है और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट, इन दोनों में डिफरेंस केवल इतना है कि जो ओपन इंटरेस्ट है केवल एक स्नैपशॉट की तरह है, और जैसे कि एक आ, कार की लोकेशन, ठीक है, या कार की पोजीशन कह लीजिए, और जो चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है वो है आपका जो कार की गति है और जो उसकी दिशा है। मतलब जैसे अगर मैं एक कार की लोकेशन आपको बताता हूँ कि भैया ये कार यहाँ पे खड़ी हुई है, एक स्नैपशॉट आपको एक फ़ोटो दिख रही है कार की जो वहाँ खड़ी हुई है, तो आप उससे कोई अंदाज़ा ये नहीं लगा सकते हैं कि वो कार पीछे जा रही है या वो कार आपकी तरफ आ रही है। ठीक है, तो लोकन, लोकेशन से, लोकेशन से मिलने, लोकेशन मिलने से आप कार की गति या उसकी दिशा का अनुमान नहीं लगा सकते। वैसे ही केवल अगर आपको मैं ओपन इंटरेस्ट देता हूं तो उसी तरह से आप आ, मार्केट का मोमेंटम, मार्केट की गति और उसकी दिशा का अनुमान नहीं लगा सकते हैं उतने अच्छे से। और अगर मैं आपको चेंज इन ओपन इंटरेस्ट दिखाता हूं कि भाई कितना चेंज हो रहा है पर डे, कितना ओपन इंटरेस्ट बढ़ रहा है, अब कितना ओपन इंटरेस्ट घट रहा है, तो आपको तुरंत उस चीज़ का आइडिया लग जाएगा कि हाँ ये आज 100 था, अब ये 200 हो चुका है ओपन इंटरेस्ट। आज, आज के आज दिन में इसमें हंड्रेड परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है, मतलब मार्केट मोमेंटम और तेज़ी से बढ़ने वाला है और तेज़ी से आगे बढ़ रहा है उसी दिशा में जहां पर मेरा ओपन इंटरेस्ट मुझे दिखा रहा था। तो दोस्तों चेंज इन ओपन इंटरेस्ट जो है वो एक तरह से एक मोमेंटम इंडिकेटर है, मोमेंटम आपको बताता है कि किस डायरेक्शन में जाता है। और अगर मैं सिंपल अगर इस फोटो को अगर आप देखेंगे अभी तो आपको देखने से इसमें कुछ खास पता नहीं चलेगा, ये एक स्नैपशॉट है, इसको पता, अगर वहीं मैं इसको क्या करता हूँ, इसको प्ले कर देता हूँ तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कि एक्चुअल में ये दो जो फ्रूट्स हैं वो आप मतलब इन मोशन थे, बट आप जब आपके पास स्टिल फोटोग्राफ थी तो आप उतना उसको पहचान नहीं पा रहे थे। वैसे ही ओपन इंटरेस्ट एक स्टिल फोटोग्राफ है और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट एक पूरा वीडियो है, एक पूरा एक कह लीजिए चलचित्र है जिसमें आपको समझ में आता है कि एक्चुअल में क्या हो रहा है, ये पास आ रहे हैं या ये दूर जा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसको हम जाके एक बार अपने प्लेटफॉर्म पे जाके देखते हैं। तो यहाँ पे फिर से मैं अगर ओपन इन Option Chain पे जाता हूँ तो मुझे यहाँ पे निफ्टी का Option Chain दिख रहा है। इस तो यहाँ पे मुझे अगर आप ब्रैकेट में देखेंगे 125 percent, one zero eight percent, forty nine percent, nine percent, five hundred sixty six percent, तो ये जो दोस्तों आप ब्रैकेट में देख रहे हैं ये चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है। ओपन इंटरेस्ट में कितना बदलाव आ रहा है, मतलब पहले ये 5 लाख होगा और ये अभी इसमें 5 लाख और ऐड हो चुके हैं, तो ये इसमें 100% का इंक्रीमेंट दिख रहा है, इसमें भी 100% का इंक्रीमेंट दिख रहा है। तो आपको इससे पता चलता है कि यहाँ पर लोग कितनी तेज़ी से, यहाँ पर कितनी तेज़ी से कॉन्ट्रैक्ट लिखे जा रहे हैं। वैसे अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे और भी ज़्यादा तेज़ी से कॉन्ट्रैक्ट्स लिखे गए हैं दोस्तों, मतलब कि जो मार्केट है वो बुलिश होने की कोशिश कर रहा है। मार्केट अप, अपना जो ग्रीन साइड है, जो, जो पॉजिटिव साइड है, उस, उस जगह जाने की कोशिश कर रहा है। और जैसे आप पहले ओपन इंटरेस्ट हम हिस्टोरिक ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर देख सकते थे दोस्तों, जैसे हमने आपको पहले बताया था कि यहाँ पे आप यहाँ पे नीचे जाके हिस्टोरिकल ओपन इंटरेस्ट देख सकते थे, जिस डेट पे कितना ओपन इंटरेस्ट रहा है। वैसे ही आप पर्टिकुलर किसी भी डेट पर जाकर यहाँ पे चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भी देख सकते हैं। मैं अगर बोलता हूँ कि मुझे देखना है कि 15 अप्रैल पर आ, कितना ओपन इंटरेस्ट था, तो 15 अप्रैल को यहाँ पे मुझे ये बता देगा भाई कि वहाँ पे चेंज इन ओपन इंटरेस्ट कितना था, O I change versus strike, हर एक स्ट्राइक 9500 की स्ट्राइक पे कितना चेंज आया था ओपन इंटरेस्ट में और हज़ार की को इस पे कितना चेंज आया था। तो मतलब यहाँ पर ये जो पुट का ओ आई है यहाँ पे, जो सॉरी कॉल का ओ आई है, ये कॉल ओ आई यहाँ पे बढ़ रहा है और यहाँ पे कॉल का ओ आई घट रहा है। तो आप सिंपल यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सिंपल आपको आइडिया लग रहा है भैया कि कैसे कैसे यहाँ पे कॉल ओ आई बढ़ता जा रहा है, वह यहाँ पे कॉल ओ आई घटता जा रहा है। और जैसे मैं सपोज और दूसरे किसी डेट पे जाता हूँ, मान लीजिए मैं 28 पे चला गया, तो अगर मैं यहाँ पर, यहाँ पर भी 28 करता हूँ तो 28 में यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि, कि जो पुट का ओ आई है वो भी बढ़ा है और यहाँ पे पुट का ओ आई घट रहा है इस स्ट्राइक पे। तो हर स्ट्राइक पे आप जाके इसको देख सकते हैं, इसको समझ सकते हैं इजीली। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं कि ओपन इंटरेस्ट में चेंज इन ओपन इंटरेस्ट से हमें क्या-क्या डेटा मिलता है। तो पहला कि अगर बुलिश है, बुलिश का क्या सिग्नल रहेगा कि अगर पुट ऑप्शन में ओ आई बढ़ रहा है तो भाई हम मान लेंगे भाई बुलिश है, ठीक है। जो कि हमने अभी देखा कि अगर पुट ऑप्शन की साइड पर, ग्रीन वाली साइड पर, इस साइड पर अगर मैं Option Chain की बात करूं तो इस साइड पर अगर ओ आई बढ़ रहा है तो वो मार्केट बुलिश जाने की ट्राई कर रहा है और कॉल ऑप्शन में ओ आई घट रहा है। तो जैसा आप हिस्टोरिक उस पर जाके देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ पर कॉल ओ आई घटना चालू करा है और पुट में ओ आई बढ़ना चालू हुआ है, उसने मार्केट पर क्या इम्पैक्ट किया है वो भी आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो अगर पुट बढ़ रहा है, कॉल घट रहा है तो बुलिश, because green side बढ़ रही है आगे। और अगर मंदी की कहूँ, अगर मंदी का भाव कहूँ तो मंदी में पुट ऑप्शन का ओ आई है वो घटता है और कॉल ऑप्शन का ओ आई बढ़ता है। तो ये तो हम पूरी तरह से क्लियर हो चुके हैं दोस्तों, इसमें हमारा दिमाग, हम पूरी तरह से क्लियर हो चुके हैं, हमारे दिमाग में पूरी तरह से क्लियर हो चुका है कि कब क्या चीज़ बढ़ती है और कब क्या चीज़ घटती है। तो ये जो अभी तक का हमारा वेबिनार है, अब हम ऑलमोस्ट उसके अंत तक आ चुके हैं। तो हमने क्या-क्या इसमें सीख लिया, अब हम देखते हैं कि Option Chain से आप किस तरह सपोर्ट और रेजिस्टेंस का पता लगा सकते हैं। पहला तो ये चीज़, तो ऑप्शन दूसरा कि Option Chain जो है वो निफ्टी, बैंक निफ्टी और बड़े स्टॉक्स में ही आपको इस्तेमाल करना है, उन्हीं में ये काम अच्छे से करता है और बड़े ओपन इंटरेस्ट पर ही आपको ध्यान देना है, आपको छोटे-मोटे जो ओपन इंटरेस्ट है उन पे ध्यान नहीं देना है।
दूसरा, इसका इस्तेमाल दूसरे डेटा के साथ करना है। मतलब दोस्तों, अगर सपोज़ मैं आ, किसी यहाँ पे चार्ट पे जाता हूँ, किसी भी एक आ, किसी भी एच डी एफ सी के अगर मैं चार्ट चला गया तो पुराना अगर मैं कोई भी आ, कोई भी जगह निकाल के देखता हूँ तो मुझे यहाँ पर यहाँ पर इस जगह पर दोस्तों यहाँ पे मुझे दिख रहा है एक बेयरिश एनगल्फिंग कैंडल मुझे दिख रही है, ठीक है। तो ऐसे कोई आपको साइंस ढूँढने हैं अपने चार्ट पर, तो केवल ओपन इंटरेस्ट पर ही आपको निर्भर नहीं रहना है। किसी भी चार्ट पे अगर आपको जाना है, यहाँ पे अगर मैं निफ्टी के चार्ट पर भी जाता हूँ तो यहाँ पे मुझे अगर ट्रेंड लाइन दिख रही है तो मुझे ट्रेंड लाइन देखना है, वहाँ पे अगर ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हो रहा है तो मुझे वो देखना है, और फिर उसको ओपन इंटरेस्ट से कंफर्म करना है कि क्या जो मैं यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस कर रहा हूँ, यहाँ पे मुझे जो मेरे टेक्निकल्स मुझे दे रहे हैं वो ओपन इंटरेस्ट से मुझे कंफर्म हो रहा है या नहीं हो रहा है, सिंपल, ठीक है। तो किसी भी स्टॉक में अगर मैं जाता हूँ, मैं अगर इंडिगो में गया तो यहाँ पे मैंने देखा कि इसने ये लेवल यहाँ पे जो इसका एक तरह से इन्वर्टेड डब्ल्यू पैटर्न इसने बनाया था, तो मुझे यहाँ पे इस वक्त पे मुझे इस कैंडल में मुझे चेक करना चाहिए था कि मेरा ओपन इंटरेस्ट क्या क्रिएट हो रहा है इंडिगो के जो इंडिगो के वो Option Chain पर, वहाँ पे जाके मैं उसको कंफर्म कर सकता था कि ये जो डाउन मूव मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ तो क्या जो बड़े प्लेयर्स हैं वो भी ये डाउन मूव एक्सपेक्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो जो हम जो आपसे ये कहना चाह रहे थे कि आपको जब भी Option Chain को इस्तेमाल करना है तो आपको हमेशा इसको दूसरे अदर जो आपके टूल्स हैं उनके साथ आपको इसको इस्तेमाल करना है, इसको कभी आपको अकेले इस्तेमाल नहीं करना है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, हमने ये देखा कि पीसीआर मार्केट का आपको सेंटिमेंट बताता है, मार्केट का भाव बताता है कि मार्केट का भाव कहाँ जा रहा है, उसका मंदी का भाव है या उसका तेज़ी का भाव है, बुलिश है, बेरिश है। तो परंतु आपको इसकी पुष्टि Option Chain से ज़रूर करनी है दोस्तों, क्योंकि जो कि मैंने आपको फंडा बताया था, अगर ओटीएम कॉल्स में अगर ज़्यादा पुट, पुट या कॉल राइटिंग हुई है तो भी तो पीसीआर उसको भी अपने कंसिडरेशन में लेता है, लेकिन हमको उससे कोई मतलब है नहीं, इसलिए आपको Option Chain में जाकर इसकी पुष्टि अवश्य करनी है। कोई भी ट्रेड लेने से पहले Option Chain को ज़रूर देखना है, बिल्कुल सही। जैसा कि हमने देखा कि अब हम ट्रेड लेने जा रहे हैं तो ट्रेड में अगर मैं ले रहा हूँ तो मैं किसी व्यू की वजह से ले रहा हूँ, किसी टेक्निकल की वजह से ले रहा हूँ, तो मैं उस टेक्निकल को जाके Option Chain से कंफर्म एक बार कर लेना चाहूँगा। क्योंकि जब भी भी दोस्तों अगर आप ट्रेड ले रहे हैं, किसी भी तरह का आप कोई भी ट्रेड ले रहे हैं, तो आप क्या चाहेंगे कि आप जो बड़े प्लेयर्स हैं उनकी साइड रहें या जो छोटे प्लेयर्स हैं उनकी साइड रहें। ऑब्वियसली आप चाहेंगे जो बड़े प्लेयर्स हैं भैया, जो बड़े-बड़े हेज फंड्स, जो बड़े-बड़े कंपनीज जहाँ पे दाव लगा रही हैं, मैं भी उनकी साइड में रहूँ ताकि मेरे जीतने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाए। तो वो आपको उनकी साइड आपको कौन बताएगा, उनकी साइड आपको Option Chain बताएगा दोस्तों, ठीक है।
तो जैसा मैंने आपको बताया कि बड़े फर्म्स क्या कर रहे हैं वो आपको Option Chain से पता चलेगा और उनके खिलाफ आपको ट्रेड नहीं लेना है। मार्केट और बड़े फर्म्स के खिलाफ उनके अगेंस्ट आपको ट्रेड नहीं लेना है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये था वेबिनार Option Chain पर, बेसिक्स ऑफ Option Chain कि Option Chain को आपको किस तरह इस्तेमाल करना है, पीसीआर को किस तरह इस्तेमाल करना है आपको। और अगर आपको ये कंटेंट पसंद आ रहा है, आपको ये कंटेंट पसंद आता है, तो आप ज़ीरोधा और Sensibull के यूट्यूब चैनल को दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम रेगुलरली कोई ऐसा कंटेंट डालते रहते हैं, ऐसी एक एजुकेशनल चीज़ें डालते रहते हैं जिससे रिटेल ट्रेडर्स को काफ़ी फ़ायदा होता है। वो बातें जिन बातों से रिटेल ट्रेडर्स काफ़ी अनजान हैं, उन बातों को हम सिखाने की कोशिश करते हैं, उन बातों को आपको बताने की कोशिश करते हैं। तो ये कोशिश केवल आप लोग ही कामयाब कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ मैं सागर कुमार आपसे अलविदा लेता हूँ, आपसे विदा लेता हूँ। मिलेंगे किसी अगले वेबिनार में, तब तक के लिए नमस्कार।